आज ही से जीवन के हर पल का आनंद उठा लो। आज ही से मन की एक नई शांति पालो। समय आ गया बदलने का, समय आ गया कुछ करने का। अब उठा लो आनंद प्रतिदिन के जीवन का।
मेरी आज की शिक्षा का शीर्षक है संसार की सबसे छोटी बड़ी समस्या। आप कहेंगे कैसे सबसे छोटी और सबसे बड़ी हो सकती है? <laughs> याकूब ने अपनी किताब में पाँच बातें बताई जिसमें पाँच अध्याय शामिल हैं। ऐसे चिन्ह जो हमें बताएँगे कि हम आत्मिक परिपक्वता में कहाँ है। पहली बात जिसके विषय में वो बताता है, हम इसके लिए उसमें से होकर जाएँगे। निकालिए याकूब एक पद दो, हे मेरे भाइयों, जब तुम नाना प्रकार की परीक्षाओं में या परखे जाने में पड़ो या उसका सामना करो तो इसे पूरे आनंद की बात समझो। ये जानकर और निश्चित होकर कि परीक्षा और तुम्हारे विश्वास के परखे जाने से धीरज और डटे रहना और संयम उत्पन्न होता है। परंतु धीरज और डटे रहना और संयम को अपना काम पूरा करने दो कि तुम पूरे और सिद्ध हो जाओ और पूरी उन्नति पाओ और तुम में किसी बात की घटी न रहे। तो वो कहता है कि यदि हम उस जगह पहुँच जाए जहाँ परीक्षाओं में धीरज धर कर रहें तो हम पूरी उन्नति पाए व्यक्ति हैं जो आत्मिक परिपक्व है। आप में से कितने लोगों को धीरज के क्षेत्र में बढ़ना है? <laughs> जब हम चाहते हैं कि बातें हमारी तरह से काम करें और वैसा नहीं होता तो हम क्रोधित हो जाते हैं। हमारे लिए कठिन हो जाता है कि हम उस पर अधिकार ना करें और उन बातों को हमारे हाथों में ना लें और परमेश्वर की बाट जो है और परमेश्वर को अपने तरीके से काम करने दें। इसलिए पहली बात, हम उसके विषय में फिर से बात नहीं करेंगे। दूसरी बात, याकूब एक बाईस, परंतु परमेश्वर के वचन को करने वाले बनो, संदेश का पालन करो और केवल सुनने वाले ना बनो, अपने आप को धोखा ना दो, सत्य के विरुद्ध में सोचकर धोखा न दो। ये मेरे लिए एक महत्वपूर्ण शिक्षा है जिस पर मैंने प्रचार किया और इस श्रृंखला में बताया। मैं इसके विषय में बस सोचती रही, सोचती रही, सोचती रही। ये सोचना हमें खुद को धोखा देना कितना आसान है, क्योंकि हमने वचन सुना है कि हम आत्मिक हैं, परंतु वो कहता है जो कुछ तुमने सुना है यदि तुम उसे करने वाले नहीं तो तुम धोखा खाए हो। कितने लोग कहते हैं मैं जानता हूं मैं अपने शत्रु को क्षमा करना चाहिए, परंतु जानता हूँ कि मुझे क्रोधित नहीं होना चाहिए, परंतु मैं जानता हूँ मुझे विश्वास का कदम लेना चाहिए, परंतु तो ऐसी बहुत सी बातें जिसे हम जानते हैं, परंतु कुछ बातें जानने से आपकी बहुत सहायता नहीं होगी। हम उसे करने में आशीषित हैं। मैं आपको अभी कई वचनों तक ले जा सकती हूँ और मैं ज़्यादा समय नहीं लगाऊँगी। उनमें से एक है यूहन्ना तेरह सत्रह, जहाँ यीशु ने कहा, यदि तुम इसे करोगे तो तुम आशीषित होगे। वो वहाँ बता रहे थे कि वे वहाँ अपने चेलों के पैर धो रहे थे और वो वहाँ बता रहे थे कि सेवक होना और लोगों के लिए आशीष होना और नम्रता का जीवन जीना और दूसरों के लिए कुछ करने की इच्छा के विषय उसने कहा, यदि तुम ये करोगे, मैंने उदाहरण के रूप में किया, अब यदि तुम इन बातों को करो तो तुम आशीषित होगे। हम कुछ सुन रहे हैं इसलिए हम आशीषित नहीं होंगे। ओ, मेरा मतलब इसे सुनना तो आशीष है क्योंकि हमारी आत्मा गवाही देती कि ये सत्य है, परंतु सच्ची आशीष तो इसे करने में आती है, वचन को करने में। देखिए, परमेश्वर पूरे दिन भर हमारे हृदय में बातें डालते रहते हैं। परमेश्वर हमारे हृदय में वो बातें डालते हैं जिसे हम कर सकते हैं। वो आशीष का मार्ग है, परंतु हमें पवित्र आत्मा के प्रति जागरूक रहना सीखना है और हमें रुकना है। जहाँ हमें जाना है, हमारी बातों को करने की कोशिश में जल्दबाजी नहीं करनी है, परंतु हमें रुकना है। मुझे वो वचन पसंद है जो कहता है, और यीशु रुका। <laughs> वो अपने रास्ते से जा रहा था और एक स्त्री पुकारने लगी या एक अंधा व्यक्ति पुकारने लगा और यीशु रुक गया। जो वो कर रहा था उसे छोड़कर उनकी सेवा की। मैं आपके साथ बांट रही हूं अपने विषय घमंड के लिए नहीं, क्योंकि कई बार मैं इन बातों को करना पसंद नहीं करती, परंतु प्रचार के लिए मुझे हमेशा उदाहरण चाहिए और ये तो ताजा है। मैं विश्वास करती हूं कि आत्मिक परिपक्वता को प्रकट करने वाली बात स्पष्ट रीति से याकूब एक सत्ताईस में दिखती है। हमारे परमेश्वर और पिता के निकट शुद्ध और निर्मल भक्ति, धार्मिक काम जो बाहर प्रकट होते हैं, ये है कि अनाथों और विधवाओं के क्लेश में उनकी सुधि लें। सामान्यतः हम इसे सरल बनाकर कह सकते हैं, सच्चा धर्म, सच्ची आत्मिकता और आत्मिक परिपक्वता यहाँ दिखती है कि क्या हम लोगों की मदद करते हैं। <laughs> सभी जगहों पर लोग हैं। क्या आप इसे समझ गए? कोई ये न कहे कि मुझे कोई मौका नहीं मिला, क्योंकि जहाँ कहीं आप जाते हैं वहाँ लोग हैं। यहाँ शायद सैकड़ों लोग होंगे जिनके पास पैसे नहीं होंगे कि वे बाहर उस टेप टेबल के पास जाएँ और टेप्स का एक सेट या फिर एक किताब खरीदें। शायद यहाँ आने के लिए उन्हें अपना सब कुछ व्यय करना पड़ा। आप में से अनेक ऐसे हैं जो बाहर जाकर जो चाहे वो खरीद सकते हैं।
लोगों को क्या करना चाहिए कि केवल वे अपने लिए सब कुछ ना करें, परंतु दूसरों के लिए भी कुछ करें। आमीन। आप कहेंगे, मैं कैसे जानूँगा कि कौन खरीद सकता है और कौन नहीं? देखिए, <laughs> प्रश्न पूछिए। मैं हर समय प्रश्न पूछती हूँ। यदि आप आशीष होना चाहते हैं तो सभा खत्म होने के बाद बाहर जाएँ और टेप, टेबल के पास रहें और जो लोग देख रहे हैं उनसे आप कहें कि आपको किस चीज की जरूरत है। इसे कहने में ज्यादा समय नहीं लगेगा कि मैं अभी कुछ नहीं खरीद सकता, परंतु जब मैं खरीद सकूँगा तब ये खरीदूँगा। आप उन्हें खरीद कर दे सकते हैं और आशीष पा सकते हैं। आमीन। आज सुबह हम अपना होटल छोड़ रहे थे और वहां एक स्पेनिश स्त्री होटल की सफाई कर रही थी और वो थकी हुई दिख रही थी, थकी हुई और कमजोर दिख रही थी। वो इंग्लिश नहीं जानती थी, मैं स्पेनिश नहीं जानती थी, तो हम ज्यादा बात नहीं कर सके। लेकिन मेरे पास मेरी सारी किताबें थी। हम कुछ मिनट देर से चल रहे थे, हम होटल से बाहर आने की कोशिश में थे। मेरे हाथ किताबों से भरे थे, कोई और सामान की बहुत बैग उठाया था और मेरे पास मेरा पर्स भी था। हम अपने रास्ते पर थे और मैंने उसे देखकर सोचा कि वो स्त्री मेरे समान आशीषित नहीं है। जो मेरे पास है वो उसके पास नहीं है। मुझे उसे कुछ पैसे देने की इच्छा हुई तो मैंने अपनी वस्तुएँ नीचे रख दी। देखिए, आपको इसकी जरूरत नहीं, मैं आपको ये बता रही हूँ, मैं आपको विचार देने की कोशिश कर रही हूँ। मैं विश्वास करती हूँ कि ये बातें हमारे जीवन में आशीष लाएँगी। मैं ये विश्वास करती हूँ, जब कभी हम आशीष होने के मौके को छोड़ देते हैं, तब जो परमेश्वर हमारे जीवन में करना चाहते हैं उसे हम चूक जाते हैं। मैं सोचती हूँ कि वो तो स्वार्थी लोग बहुत ही दुखी होते हैं। सच्चाई तो ये है कि मैंने अब तक इसके विषय में नहीं सोचा था, परंतु आज सुबह मैं जो अच्छे से हँसी, शायद ये उसका कारण हो सकता है। <laughs> आमीन। निश्चय ही आप जानते हैं, यदि आप टीवी में देख रहे हैं या यहाँ देरी से आए हैं और क्या हुआ ये आपने नहीं देखा आराधना के समय में, मैं हँसी जो कि मेरे अंदर से आ रही थी, जो पांच मिनट तक रही, मेरा मतलब वो गहरी थी। मुझे नहीं मालूम कि इसके पहले मैं इतनी गहराई से कितनी बार हँसी। मैंने पूरी रीति से ताजगी महसूस की। तो देखिए, शायद यदि मैं नहीं रुकी होती शायद यदि मेरी ही बातों को कहते रहती तो शायद मैं वो उमड़ता हुआ आनंद खो बैठती। मैं रुक गई और मेरे पर्स में से मैंने कुछ पैसे निकाल कर उसे देते हुए कहा कि मैं चाहती हूँ कि तुम जान जाओ कि यीशु तुमसे प्रेम करता है और उसने कुछ कहा, मैं वो समझ नहीं सकी। फिर उसने कहा, एडियोस, और मैं जानती थी उसका अर्थ क्या होता है। तो मैंने कहा, एडियोस, हालेलुया, और मैं चली गई। एक बार और आप गलत ना समझे, मैं जानती हूँ कि जो कुछ हमने किया उसे लोगों को बताना नहीं चाहिए। बाइबल कहती है कि गुप्त में दे, मैंने आपको इसलिए नहीं बताया कि आज मेरे विषय में अच्छा सोचो, मैं तो जब हम कर सकते हैं उसका उदाहरण आपको दे रही थी। कृपया <laughs> आत्मिक परिपक्वता स्वार्थ और स्वकेंद्रित होना नहीं है। आत्मिक परिपक्वता आशीष होने के लिए मार्ग ढूंढती है। आमीन। ठीक है, तो परिपक्व मनुष्य परीक्षा में धीरज धरता है, वो वचन को करने वाला है। याकूब चार एक, पहले दो वचन, तुम में लड़ाइयां और झगड़े कहां से आ गए? क्या उन सुख विलासों से नहीं जो तुम्हारे अंगों में लड़ते भिड़ते हैं? तुम दूसरों की चीजों की लालसा रखते हो और तुम्हें मिलता नहीं है तो तुम हत्या और डहा करते हो, तुम्हें इसलिए नहीं मिलता कि तुम मांगते नहीं। तो सामान्यतः हमने कल इसके विषय में बात की और वो कहता है कि लोग बस वस्तुएं चाहते हैं, इसलिए वे झगड़े से भरे हैं और लड़ रहे हैं और बहस कर रहे हैं। लोगों के पास जो है उसमें वे संतुष्ट नहीं हैं, वे दूसरे लोगों से जलन रखते हैं। मैंने कल ये बात स्पष्ट बता दी थी कि जब आपको चाहते हैं, परमेश्वर आपके सामने से बहुत से लोग भेजेगा जिनके पास वो सब कुछ होगा जो आप चाहते हैं, और ये परीक्षा है। हमने पहले भी परीक्षा के विषय में कहा, परीक्षा में सफल नहीं हुए तो आपको दोबारा लेना होगा। जिन लोगों के पास वो है जो हम चाहते हैं, उन लोगों के लिए जब तक हम आनंदित ना हो तब तक हम उसे नहीं पाएंगे। आमीन। याकूब पांच पहले कुछ वचन धनी लोगों के विषय में बात करते हैं और उन लोगों से कैसे व्यवहार करना है। एक क्षेत्र के विषय मैंने कल बात नहीं की, परंतु आज कहना चाहूंगी। वचन चार कहता है, देखो जिन मजदूरों ने तुम्हारे खेत काटे उनकी वो मजदूरी जो तुमने धोखा देकर रख ली है चिल्ला रही है। परमेश्वर धनी लोगों से एक बात कहता है, यदि तुम व्यापारी हो या तुम्हारे पास कर्मचारी हैं तो अच्छा है कि तुम उनसे अच्छा व्यवहार करो और तुम उन्हें सही तनख्वाह दो। <laughs> बाइबल में और भी जगह है जहां वो कहती है, यदि तुम्हारे घर में नौकर हो तो तुम उनसे अच्छा व्यवहार करो, उनसे आदर का व्यवहार करो और उनके लिए आशीष हो जाओ। एक और बात जिसे करने की कोशिश हम सेवकाई में करते हैं, हम कोशिश करते हैं कि हम काम के बदले में सही वेतन दें और हम ये निश्चित करना चाहते हैं कि वे लोगों को सही वेतन दे रहे हैं और उन्हें अच्छे लाभ दे रहे हैं। मैं विश्वास नहीं करती हूँ कि यदि मैं अच्छे से जीऊँ और मेरे साथ काम करने वाले नहीं तो प्रभु को ये अच्छा नहीं लगेगा।
आमीन। यदि व्यापारी हैं तो आपको शायद जाकर हर एक को दो डॉलर प्रति घंटे के रूप में बढ़ोतरी देनी होगी। <laughs> ये शायद आपके आनंद को बढ़ाएगा और ये शायद आपके अभिषेक को बढ़ाएगा और आपके लिए संपन्नता का नया द्वार खोलेगा। हुँ? इसके लिए तो कोई तालियाँ नहीं बजा रहा है। और शायद यहाँ पर कोई व्यापारी नहीं आया है। परंतु ये ठीक है, बहुत से व्यापारी ये टीवी पर देख रहे होंगे। मैं तो आपसे कह रही हूँ, अपने लोगों से सही व्यवहार करें, लोगों से अच्छा व्यवहार करें, उन्हें अच्छे लाभ दें। आप जैसे चाहते कि लोग आपसे व्यवहार करें वैसे आप उनसे करें, और परमेश्वर आपके जीवन में आशीष का द्वार खोलेगा जो सामर्थ्य नदी के समान होगा। आमीन। फिर याकूब ने वो कहा जो आज हमारे संदेश में है। <laughs> याकूब एक छब्बीस, यदि कोई अपने आप को भक्त समझे परंतु मुँह में लगाम ना लगाए। <laughs> ओ ओ, हम वहाँ हैं, है कि नहीं? याकूब अध्याय तीन पद दो, इसलिए कि हम बहुत बार चूक जाते हैं और कई बातों में चोट खाते हैं। जो कोई वचन में नहीं चूकता है, जो कोई गलत नहीं बोलता है, वही तो पूरी उन्नति पाया है। एक सिद्ध मनुष्य है और वो पूरा परिपक्व है और वो सारी देह पर भी लगाम लगा सकता है और स्वभाव को नियंत्रित कर सकता है। बाप रे, वो कहता है जो कोई अपने मुँह पर नियंत्रण रखता है और गलत नहीं बोलता है वो अपने जीवन की हर बातों पर नियंत्रण कर सकता है। तो ये हमें बताता है कि नियंत्रण करना कितना कठिन है। आप में से कितने इस पर सहमत हैं? हम यहाँ एक वचन पढ़ेंगे जो कहता है नहीं, मनुष्य जीभ को नियंत्रित कर सकता है। हमें प्रभु को पुकारना है, हम इसे अपने आप नहीं कर सकते हैं। वो अपने शरीर पर नियंत्रण रखने योग्य है। तो ये वचन सच में कह रहा है कि यदि आप अपनी जीभ पर नियंत्रण कर लें तो भविष्य पर नियंत्रण करेंगे। मैं ये नहीं कह रही कि हम परमेश्वर पर नियंत्रण कर सकते हैं। परमेश्वर के पास हर व्यक्ति के भविष्य के लिए अच्छी योजना है और मैं सोचती हूँ कि हम में से बहुत से लोग परमेश्वर की योजना को अपने ही मुँह से मार देते हैं। अपने ही मुँह से अपने जीवन में परमेश्वर की योजना को न मारें। परमेश्वर के पास यिर्मयाह के लिए योजना थी और जैसे उसने यिर्मयाह को बताया तब यिर्मयाह कहने लगा, मैं ये नहीं कर सकता, मैं तो छोटा हूँ, मैं ये नहीं, मैं वो नहीं। परमेश्वर ने कहा वो मत कह। प्रभु नहीं चाहता था कि यिर्मयाह उसकी योजना को मार डाले। जो हम कहते वो परमेश्वर की योजना में सहायक होना चाहिए, परमेश्वर की योजना को मारना नहीं चाहिए। यदि आप सुबह निराशा महसूस करते हैं परंतु आप आनंद महसूस करना चाहते हैं तो ये न कहें मैं निराश हूँ। कहें मेरे पास आनंद है, वो मेरे अंदर है और वो बाहर आ रहा है।
हम ये बताना चाहते हैं कि हम कैसा महसूस कर रहे हैं। मैं महसूस करती हूँ, मैं महसूस करती हूँ, मैं चाहती हूँ, मैं चाहती हूँ, मैं सोचती हूँ, मैं सोचती हूँ, मैं चाहती हूँ और मैं सोचती हूँ, मैं सोचती हूँ। यही तो वो बात है जो हम दूसरों से अधिक बोलते हैं। हम क्या सोचते हैं, हमें क्या चाहिए और हम क्या महसूस करते हैं, हमें परमेश्वर क्या कहते हैं उसके विषय में बातें करना है। याकूब तीन एक। आप में से कितने लोग वचन को किसी न किसी रूप में प्रचार करते हैं? ठीक है, तो चेतावनी के लिए तैयार हैं। हे भाइयों, तुम में से बहुत उपदेशक ना बने, क्योंकि जानते हो <laughs> कि हम उपदेशक और भी दोषी ठहरेंगे। हमारा न्याय ऊंचे स्तर से और दूसरे लोगों से भी अधिक ऊंचे स्तर से होगा। इसीलिए हम बड़ा लेखा देने वाले और बहुत बातों के दोषी ठहरेंगे। <laughs> वो कह रहे, यदि आप वचन प्रचार करेंगे तो आपकी दुगनी जिम्मेदारी होती है कि रविवार को आपके मुंह से वचन निकले और सोमवार को आप शत्रु की ओर से बोलने वाले ना हो। मैं इसे गंभीरता से लेती हूं। प्रभु ने मुझे दिखाया कि यदि मैं पूरे हफ्ते अपना मुंह भक्तिहीन बातों के लिए उपयोग करूं तो ये अपेक्षा ना करूं कि जब मैं पलपिट पर आऊंगी तो अभिषेक होगा। ये महत्वपूर्ण है जो डेव और मैं कहते हैं। अगुवेपन में बड़ी जिम्मेदारी होती है, यह हर एक विश्वासी के लिए बड़ा महत्वपूर्ण है। मैं उस भाग को कहने जा रही हूं जो यीशु ने कहा था जब याकूब और यूहन्ना में से एक उसके दाहिने हाथ और एक उसके बाएं हाथ बैठना चाहता था, तब यीशु ने कहा, तुम नहीं जानते कि क्या मांगते हो, जो प्याला मैं पीने जा रहा हूं क्या तुम उसे पियोगे? ये उसे अलग रीति से कहना है। इसके पहले कि आप प्रभु से कहें कि आप वचन सिखाना चाहते हैं, तो पहले निश्चित कर लें कि आप शुद्ध मुंह रखने के लिए, दाम चुकाने के लिए तैयार हैं। याकूब तीन वचन चार से दस तक वो हमें उन समस्याओं की गंभीरता बताता है जो अनुशासनहीन जीभ के द्वारा आती है। हम अपने वश में करने के लिए घोड़े के मुंह में लगाम लगाते हैं तो हम उसकी सारी देह को भी फेर सकते हैं। अब मैंने कभी भी घोड़े की देखभाल नहीं की है, परंतु मैं सोचती हूँ, मैं इतना तो जानती हूँ कि वे घोड़े के मुंह में कुछ रखते हैं जिसे लगाम कहते हैं। मैं अनुमान लगाती हूँ कि वो तो धातु का छोटा सा टुकड़ा है और उसे थोड़ा सा इधर या उधर खींचने के द्वारा घोड़ा उसी बाजू में जाएगा या इस तरफ जाएगा। तो यहाँ वो कह रहा है कि हमारा मुंह हमारी दिशा दर्शाता है। जहाज यदि ऐसे बड़े होते हैं और प्रचंड वायु से चला जाते हैं तो भी एक छोटी सी पतवार के द्वारा मांझी की इच्छा के अनुसार घुमाए जाते हैं। वो कहता है जीभ छोटा सा अंग है, परंतु वो आपके जीवन को दिशा देता है।
आपको इसे गंभीरता से लेना है। मैं चिंता नहीं करती कि आपने मुँह के बारे में कितने संदेश सुने हैं। आज आप ऐसा व्यवहार करें कि आपने एक भी नहीं सुना। मैं चाहती हूँ कि आप अपने कानों से सुने और आत्मा के कानों से सुने। वो क्या कहता है कि मेरा मुँह मेरे जीवन को निश्चित करता है। परमेश्वर के पास की योजनाओं को मेरा मुँह मार सकता है या परमेश्वर के पास की योजनाओं के साथ मेरा मुँह सहभागी हो सकता है। उसने उदाहरण दिए हैं, घोड़ा एक बड़ा प्राणी है, परंतु उसके मुँह का छोटे से धातु का टुकड़ा उसे दिशा देता है। जहाज़ एक बड़ा पात्र है, परंतु वो पूरा बड़ा जहाज़ एक स्टीयरिंग व्हील के द्वारा मोड़ा जा सकता है, जो कि जहाज़ की तुलना में एक छोटा सा भाग है। ठीक उसी तरह हमारे शरीर की तुलना में जीभ तो सबसे छोटा अंग है, परंतु फिर भी वो सबसे बड़ी समस्या है। क्या आज मैं आपसे बिना खेद के कह सकती हूँ कि मेरा मुँह और आपका मुँह ही तो हमारी सबसे बड़ी समस्या है। <laughs> समस्या धन नहीं है, समस्या लोग नहीं, हमारी नौकरी नहीं, वो संसार नहीं, हमारी सबसे बड़ी समस्या हमारा मुँह है। वचन पाँच, वैसे ही जीभ भी एक छोटा सा अंग है और बड़ी बड़ी डींगे मारता है। देखो थोड़ी सी चिंगारी से कितने बड़े वन में आग लग जाती है। एक चिंगारी, इस उदाहरण को समझ लें, एक चिंगारी ने यहाँ हजारों और हजारों जगह को जला दिया होगा। <laughs> वो इसी उदाहरण का उपयोग हमारी जीभ के लिए कर रहा है। एक छोटा सा शब्द, क्या आप जानते कि वो शब्द संबंध तोड़ सकता है, जोड़ सकता है? क्या आप ये जानते हैं? शब्द ही संबंधों की मुख्य बात है, वही निश्चित करते हैं कि संबंध अच्छे होंगे या बिगड़ जाएँगे। शब्द शब्द ही तो संसार में सबसे बड़ा अंतर लेकर आते हैं। ये अद्भुत है कि लोग हम उनसे कैसे बात करते हैं उसके आधार पर हमें देखते हैं। आदर के क्षेत्र में आज बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। मैं स्पष्ट रीति से हिम्मत के साथ कई बार का कठिन प्रश्न पूछना चाहती हूँ। क्या आप जानते हैं कि आप अपना अनंत काल कहाँ बिताएँगे? यदि यीशु आज वापस आ गए तो क्या आप जानते हैं कि आप स्वर्ग में जाएँगे और उसके साथ अनंत काल बिताएँगे? क्या आप सोचते हैं कि आप अंत में कहाँ जाएँगे?
बाइबल कहती कि हमारे पास उद्धार की शाश्वती है। हमारे पास शाश्वती हो सकती कि हमारे नाम मेमने की जीवन की पुस्तक में लिखा गया है। क्या आप जानते थे कि यीशु आपके लिए मरे, कि उसने आपके सभी पापों के लिए दाम चुकाया? उसने आपके लिए अपना लहू बहाया। एक पापी के रूप में आपका जो दंड था वो उसने लिया। हाँ, एक पापी के रूप में। हम सबने पाप के और परमेश्वर की महिमा से रहित हैं, परंतु उद्धार सभी लोगों के लिए उपलब्ध किया गया है। क्या आज आपको मित्र चाहिए? क्या आपको भविष्य चाहिए? क्या आपको आपके पापों की क्षमा चाहिए? मैं चाहती हूँ कि अपने हृदय की गहराई से गंभीरता पूर्वक ये प्रार्थना मेरे साथ करें, और जब आप इसे करें, मैं चाहती हूँ कि स्क्रीन के नंबर पर फोन करें। हमारे ऑपरेटर आपके साथ थोड़ी और प्रार्थना करेंगे और हम आपके हाथों में कुछ साहित्य देना चाहते हैं जिसके विषय में हम विश्वास करते हैं कि आपके लिए आशीष होगा और आप अपना नया जीवन यीशु के साथ शुरू कर सकते हैं। यदि आप सच में यह समर्पण करना चाहते हैं कि आप जीवन भर प्रभु की सेवा करेंगे तो मेरे साथ प्रार्थना करें। कहें, पिता परमेश्वर, मैं तुझसे प्यार करती हूँ। यीशु, तुझ पर मैं विश्वास करती हूँ। विश्वास करती हूँ कि तू मेरे पापों के लिए मरा। मैं विश्वास करती हूँ कि तूने मेरे लिए अपना लहू बहाया। मैं पापी हूँ, मेरे पापों को क्षमा कर। मुझे तेरी जरूरत है यीशु। मेरे हृदय में आ इसी वक्त। मैं अपने आप को आपको सौंपती हूँ। जैसे मैं हूँ वैसे मुझे ले, और जैसा आप मुझे बनाना चाहते हैं वैसे मुझे बना। मेरा विश्वास है कि मैंने उद्धार पाया। मैं स्वर्ग के रास्ते पर हूँ। मैं आपकी महिमा के लिए जीना चाहती हूँ और यात्रा का आनंद लेना चाहती हूँ। आमीन। प्रभु आपको आशीष दे। परमेश्वर के साथ अपनी नई चाल का आनंद ले।